हेलो फ्रेंड्स, Mummy Ki Tasty Rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं दही भल्ले, वो भी मूंग दाल की। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हमारे दही भल्ले बनने वाले हैं। बस आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। आप सभी से निवेदन है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए। नई वीडियोज़ के लिए बेल आइकन को प्रेस करिए। तो चलिए दोस्तों, बनाना स्टार्ट करते हैं।
मूंग दाल वड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी मूंग की धुली हुई दाल ली है। आप किसी भी कप या कटोरी से मेज़रमेंट कर सकते हैं। एक घंटे पहले मैंने मूंग की दाल को भिगो दिया था। दो तीन बार पहले इसे अच्छी तरह से पानी से वॉश किया। वॉश करने के बाद इसे भीगने के लिए रख दिया। अब हम इसका सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल लेते हैं। सारा एक्स्ट्रा पानी निकालने के बाद दाल देखिए हमारी कितनी फ्लफ़ी हो गई है। आइए इसे अब ग्राइंड कर लेते हैं। दाल को ग्राइंड करने के लिए ग्राइंडिंग जार लीजिए और सारी दाल को हम ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। सारी दाल को मैंने ग्राइंडिंग जार में डाल लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, जिसे मैंने रफली चॉप किया है। अगर आप अदरक पसंद नहीं करते तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी वन टीस्पून नमक और बिल्कुल थोड़ा सा पानी। बहुत ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है क्योंकि हमें अपनी पिट्ठी को मोटा रखना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है। आइए इसे अब ग्राइंड कर लेते हैं। सारी दाल को मैंने ग्राइंड कर लिया है और ये देखिए हमने किस तरह की पिट्ठी रेडी की है। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए। आइए इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। सारी दाल को मैंने बाउल में निकाल लिया है और ये देखिए हमारी पिट्ठी किस तरह की बनी है। एकदम थिक पिट्ठी बनाई है, बहुत ज़्यादा पतली नहीं बनानी है। अगर ज़्यादा पतला कर दिया तो आपको वड़े फ्राई करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ़ टी स्पून जीरा। अगर आप जीरा पसंद नहीं करते तो स्किप भी कर सकते हैं। दो पिंच बेकिंग सोडा, ये खाने वाला सोडा है जो हम घर में नॉर्मली यूज़ करते हैं। अब सभी चीज़ों को बिल्कुल अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है, जिस डायरेक्शन में आपने फेंटना स्टार्ट कर दिया उसी डायरेक्शन में आपको फेंटना है। अगर आपने अपोजिट डायरेक्शन में फेंटना स्टार्ट कर दिया तो इसमें जितनी भी हवा ट्रैप हुई है वो सारी बाहर निकल जाएगी और हमारी मूंग की दाल की पकौड़ी बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं बनेगी। आप इसे स्पून या विस्कर की हेल्प से भी फेंट सकते हैं। अब हम इसे एक ही डायरेक्शन में दो मिनट के लिए फेंटेंगे क्योंकि हमने इसमें मीठा सोडा डाला है ना। मीठा सोडा डालने के बाद हमें बहुत ज़्यादा फेंटना नहीं होता। मीठा सोडा डालने से हमारी जो फेंटने वाली मेहनत है वो थोड़ी कम हो जाती है। अगर आप मीठा सोडा नहीं डालना चाहते तो आप इसे 10 से 12 मिनट के लिए एक ही डायरेक्शन में फेंटिएगा। इससे हमारी जो पकौड़ी है एकदम सॉफ्ट बनती है और उसमें कोई भी गांठ नहीं बनती है। दो मिनट हो गए हैं मुझे लगातार दाल को एक ही डायरेक्शन में फेंटते हुए और ये देखिए अब हमारी पिट्ठी का कलर भी चेंज हो गया है और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख ही सकते हैं किस तरह की हमारी पिट्ठी रेडी हुई है। इसी तरह की कंसिस्टेंसी रखनी है हमें। पिट्ठी रेडी है, आइए पकौड़ी फ्राई करते हैं।
पकौड़ी फ्राई करने के लिए ऑयल को मैंने पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया था। ऑयल हमारा बिल्कुल अच्छे से गर्म है, अच्छी से हीट आ रही है। हमें अपनी पकौड़ी फ्राई करने के लिए बहुत ज़्यादा गर्म तेल नहीं चाहिए। मीडियम हॉट ऑयल पर हम अपनी पकौड़ी को फ्राई करेंगे। आइए चेक करते हैं। एक छोटा सा टुकड़ा हम इसमें डालेंगे। ये देखिए, ये फ्लोट होकर ऊपर आ गया। इसका मतलब ऑयल हमारा बिल्कुल अच्छे से गर्म है। अब हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर हमें अपनी पकौड़ी को फ्राई करना है। आइए अब अपनी पकौड़ी बनाते हैं। छोटा छोटा पोर्शन हम अपनी पिट्ठी में से लेंगे और इस तरह से ऑयल में डाल देंगे। आप देख सकते हैं जैसे ही पिट्ठी मैं ऑयल में डाल रही हूँ, कुछ पकौड़ी तो अपने आप ही टर्न हो रही है। इसका मतलब है हमने जो पिट्ठी रेडी की है वो हमारी एकदम परफेक्ट है। अब हम इन्हें एक झर की हेल्प से बिल्कुल आराम से टर्न करेंगे और हल्का सा लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम पर फ्लेम को हमें हाई बिल्कुल नहीं रखना है। अगर आपने फ्लेम को हाई कर दिया तो हमारी पकौड़ी अंदर से कच्ची रह जाएगी, अच्छे से फ्राई नहीं होगी, इसलिए हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। अब इन्हें लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी पकौड़ी बनी है और ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है। आइए इन्हें एक टिश्यू पेपर पर निकाल लेते हैं। सारे वड़े बनकर हमारे बिल्कुल रेडी है। आइए इन्हें पानी में सोक करते हैं। पानी में सोक करने के लिए मैंने यहाँ पर दो बर्तन में पानी लिया है। आप सोच रहे हैं मैंने दो बर्तन में पानी किस लिए लिया है। पहले हम एक बर्तन में 10 मिनट के लिए अपने वड़ों को सोक करेंगे, उसके बाद हम इसका पानी चेंज करेंगे। इससे क्या होता है, हमारे जितने भी वड़ों में जो भी तेल होगा वो सारा उस बर्तन में आ जाएगा और उसके बाद हम इन्हें दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे। 10 मिनट के लिए हम वड़ों को पानी में सोक रहने देते हैं। दूसरे बर्तन में मैंने जो पानी लिया है अब मैं उसमें ऐड करूँगी हाफ़ टी स्पून हींग। हींग का फ्लेवर हमारे वड़ों में बहुत ही बढ़िया लगता है, ज़रूर डालिएगा। 10 मिनट हो गए हैं, ये देखिए हमारे वड़े अच्छी तरह से सोक हो गए हैं। अब हम इनका पानी चेंज करेंगे। 10 मिनट हो गए हैं और ये देखिए हमारे वड़ों का साइज़ पानी में अच्छी तरह से भीग चुके हैं और ये देखिए आपको पानी में ऑयल भी काफ़ी सारा दिखाई दे रहा होगा। हमारे वड़ों में जितना भी ऑयल था बिल्कुल अच्छी तरह से निकल चुका है। एक बात मैं आपके साथ शेयर करना भूल गई, हमें जो वड़ों को डिप करने के लिए पानी लेना है वो हल्का सा गुनगुना पानी लेना है। अब हम वड़ों को दूसरे वाले बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। सारे वड़ों को मैंने दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब हम इन वड़ों को आधे घंटे के लिए पानी में सोक करेंगे। ये मैंने इसे एक प्लेट, छोटी प्लेट से ढक दिया है क्योंकि हमारे जो वड़े हैं वो फूल कर डबल हो जाएंगे तो वो अच्छी तरह से सोक नहीं हो पाते, इसलिए एक छोटी प्लेट लगा दी है जिससे कि ये पानी में डिप रहे।
moong dal dahi vada chaat बनाने के लिए हमें यहाँ पर चाहिए मीठी दही, इमली की चटनी, हरी चटनी, नमक, मिर्च और ये है मेरा dahi bhalla मसाला, जिसके बिना कोई भी चाट अधूरी है। बहुत ही बढ़िया हमारा ये dahi bhalla मसाला बनता है। इसकी रेसिपी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। किसी भी तरह की चाट में आप इस मसाले को यूज़ कर सकते हैं।
सभी चीज़ें हमारी रेडी हैं, हमारे वड़े भी अच्छी तरह से सोक हो गए हैं। आइए चाट बनाना स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं वड़ों का साइज़ फूल कर डबल हो गए हैं। अब इन्हें हाथ से स्क्वीज़ कीजिए इस तरह से। हैंड्स को बिल्कुल अच्छी तरह से वॉश कर लीजिएगा। मैंने भी अपने हैंड्स को बिल्कुल अच्छे से वॉश कर लिया था। ये देखिए मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है, कोई भी इसमें गांठ नहीं है, एकदम जालीदार हमारी अंदर से पकौड़ी बनी है।
आइए अब वड़ों को हम पानी में से निकाल लेते हैं चाट बनाने के लिए। इसी तरह से हाथ से स्क्वीज़ करते हुए हम अपने वड़ों को एक प्लेट पर निकाल लेते हैं। सारे वड़ों को मैंने पानी में से निकाल लिया है। अब हम इसे मीठी दही में अच्छी तरह से डिप करेंगे, जिससे जो हमारी दही है वो बिल्कुल अच्छी तरह से वड़ों के ऊपर कोट हो जाए। एक स्पून की हेल्प से बिल्कुल अच्छी तरह से इनके ऊपर दही कोट कर देंगे। दही हमारी बिल्कुल अच्छे से कोट हो चुकी है। आइए इन्हें अब सर्व करते हैं। थोड़ी सी दही हम ऊपर से भी डालेंगे क्योंकि भल्ले बना रहे हैं, दही के बिना तो बिल्कुल ही अधूरे हैं। और अब बारी आती है खट्टी मीठी इमली की चटनी। कोई भी चाट हो इसके बिना तो बिल्कुल ही अधूरी है, बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता। इसकी रेसिपी भी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। अब बारी आती है हरी चटनी की। मैंने आपके साथ हरी चटनी की रेसिपी भी शेयर की है, वो भी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल करेंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा सा dahi bhalla मसाला स्प्रिंकल करेंगे। लीजिए तैयार है हमारी moong dal dahi vada chaat. एकदम टेस्टी हमारी dahi vada chaat बनी है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।